Yoga nidra का अभ्यास प्रारंभ होता है। कृपया आराम से लेट जाएं। पैरों के बीच थोड़ी सी दूरी रखें, आंखें बंद और शरीर आराम की मुद्रा में। ध्यान रहे कि आप योग निद्रा का अभ्यास करने जा रहे हैं। इसका उद्देश्य सोना नहीं है, बल्कि इसका उद्देश्य है जागते रहना और मेरी आवाज को सुनते रहना। निर्देशों के बारे में ज्यादा सोच विचार नहीं करना है। आपको सजग रहना है और ध्यान में रखना है कि आप योग निद्रा का अभ्यास कर रहे हैं। अपने पूरे शरीर के बारे में सजग हों। पूरा शरीर जो फर्श पर लेटा हुआ है, पूरा शरीर जो फर्श पर लेटा हुआ है, जल्दी से एक बार पूरे शरीर को मन ही मन देखें जो फर्श पर लेटा हुआ है। मेरी आवाज को निरंतर सुनते रहें। मानसिक रूप से ज्यादा प्रयास न करें। जो आराम से कर सकें वही करें। बस यह निरंतर ध्यान रहे कि आप योग निद्रा का अभ्यास कर रहे हैं। आपको सोना नहीं है, निर्देशों को सुनते रहना है।
अब मैं शरीर के विभिन्न अंगों के नाम लूंगा। आपको मन ही मन नाम दोहराना है और उस अंग की छवि को देखने का प्रयास करना है। सजग रहना है और चेतना को घुमाना है। यह कार्य लगभग यंत्रवत करना है, बहुत अधिक एकाग्रता की आवश्यकता नहीं है। केवल सजग रहना है और चेतना को घुमाना है। दाहिने हाथ का अंगूठा, पहली अंगुली, दूसरी अंगुली, तीसरी अंगुली, चौथी अंगुली, हथेली, कलाई, कोहनी, कंधा, बगल, कमर, जांघ, घुटना, पिंडली, टखना, एड़ी, तलवा, पैर का अंगूठा, पहली अंगुली, पैर की दूसरी अंगुली, तीसरी अंगुली, चौथी अंगुली। बाईं तरफ चलें, मन में नाम दोहराएं और उस अंग की ओर चेतना घुमाएं। बाएं हाथ का अंगूठा, पहली अंगुली, दूसरी अंगुली, तीसरी अंगुली, चौथी अंगुली, हथेली, कलाई, कोहनी, कंधा, बगल, कमर, बाईं जांघ, घुटना, पिंडली, टखना, एड़ी, तलवा, बाएं पैर का अंगूठा, पहली उंगली, दूसरी अंगुली, तीसरी अंगुली, चौथी अंगुली। अपना ध्यान पीठ की ओर ले जाएं। दाहिना कंधा, बायां कंधा, पीठ, दाहिना नितंब, बायां नितंब, दाहिनी एड़ी, बाईं एड़ी।
शरीर के सामने की ओर चलें। सिर का ऊपरी हिस्सा, माथा, दाहिनी आंख, बाईं आंख, भ्रूमध्य, दाहिना कान, बायां कान, दायां गाल, बायां गाल, दाहिनी नासिका, बाईं नासिका, ऊपरी होंठ, निचला होंठ, दोनों होंठ एक साथ, ठुड्डी, छाती का दायां हिस्सा, छाती का बायां हिस्सा, पूरी छाती, नाभि, पेट। अब शरीर के प्रमुख अंग, दायां पांव, बायां पांव, दायां बाजू, बायां बाजू, दोनों पांव, दोनों बाजू एक साथ, पेट, छाती, पूरी पीठ, सिर, पूरा शरीर, पूरा शरीर, पूरा शरीर, पूरा शरीर, पूरा शरीर। शरीर फर्श पर विश्राम कर रहा है। फर्श और शरीर एक दूसरे को कुछ बिंदुओं पर स्पर्श कर रहे हैं। आपको उन बिंदुओं के प्रति सजग होना है। उन बिंदुओं पर अपनी चेतना को लेकर जाना है। दाईं एड़ी और फर्श के बीच का स्पर्श बिंदु, बाईं एड़ी और फर्श के बीच का स्पर्श बिंदु, नितंब और फर्श के बीच का स्पर्श बिंदु, पीठ और फर्श के बीच का स्पर्श बिंदु, सिर और फर्श का स्पर्श बिंदु। स्पर्श बिंदु पर चेतना को ले जाएं। ये मात्र एक अनुभव है। मैं फिर से दोहराता हूं, सिर और फर्श का स्पर्श बिंदु, पीठ और फर्श, हथेली और फर्श, नितंब और फर्श, जांघ और फर्श, दाहिनी एड़ी और फर्श, बाईं एड़ी और फर्श।
पूरे शरीर के प्रति सजग हों, पूरा शरीर। अब आपको अपने पूरे शरीर में अपनी इच्छा शक्ति के सहारे कुछ संवेदनाएं जगानी होंगी। जैसे जैसे इसका अभ्यास करते जाएंगे, आगे चलकर इसे और बेहतर ढंग से कर सकेंगे। अपने पूरे शरीर में ठंड की भावना जगाइए। ठीक उसी तरह मानो आप एक ठंडे कमरे में हो तो कैसा अनुभव करेंगे। और फिर गर्मी का भाव लाकर गर्माहट महसूस करें। मानो आप एक गर्म कमरे में हों तो कैसा महसूस करेंगे। जैसे जैसे अभ्यास करते जाएंगे, ठंड और गर्मी का एहसास इच्छा शक्ति के सहारे करते जाएंगे। पूरे शरीर में ठंड का अनुभव करें। आपने निश्चित रूप से ठंड और ठंड के मौसम का पहले अनुभव किया होगा और वो अनुभव आपके मन में होगा। उसे लेकर आएं और ठंडक महसूस करें। आपने पहले गर्मी भी महसूस की होगी और वो आपके मन में होगी। सामने लेकर आएं और गर्माहट महसूस करें। बारी बारी से ठंड और गर्मी का अनुभव करें। पूरे शरीर में बारी बारी से ठंड और गर्मी का अनुभव करें। पूरे शरीर के बारे में सजग हों, सचेत हों। मन ही मन अपने पूरे शरीर को उसी तरह देखें जैसे मैं आपको देख पा रहा हूं। आप भी अपने आप को बाहर से देखें। पूरे शरीर के प्रति सजग रहें, संपूर्ण शरीर को देखते रहें।
अब शीघ्रतापूर्वक कुछ महत्वपूर्ण दृश्य या वस्तुओं की कल्पना कर छवि देखेंगे। बहुत अधिक एकाग्रता की आवश्यकता नहीं है, जितना शीघ्र चल सके चलना है। मैं उन वस्तुओं या दृश्यों का नाम गिनाऊंगा जिन्हें आपने जीवन में देखा होगा। जब मैं उनका नाम लूं तो आपको उनकी कल्पना करना है। बहती हुई नदी और एक नाव, रेतीला किनारा और एक छोटा सा घाट, आम का पेड़ और एक पत्ती, अमरूद का पेड़ और एक फल, सफेद रंग का गुलाब और गुलाब का कांटा, आकाश, बिना चांद का आकाश और टिमटिमाते तारे, अंधेरी रात का दृश्य। फिर से एक सफेद गुलाब और गुलाब का कांटा, समुद्र, ऊंची उठती लहरें और दूर तक फैला रेत का किनारा, उड़ता हुआ पक्षी, उड़ता पक्षी, घना जंगल, ऊंचे पेड़, छायादार अंधकार और एक झोपड़ी, साफ सुथरी झोपड़ी, उगता सूरज, ओम का चिन्ह। धीरे धीरे अपनी चेतना वापस अपने शरीर पर लाइए, शरीर जो फर्श पर लेटा हुआ है। मैं योग निद्रा कर रहा हूं या कर रही हूं। मैं योग निद्रा कर रहा था या कर रही थी।
धीरे धीरे बाहरी वातावरण के प्रति सजग हों। अपने शरीर और आसपास की स्थितियों के बारे में आपको जानकारी है। अब हम योग निद्रा का अभ्यास पूरा करने जा रहे हैं। योग निद्रा का अभ्यास पूर्ण हुआ। अब आप अपनी आंखें खोल लें और उठ सकते हैं।